दर्शको फिर से आपके सामने बेलजो टीवी की और से हर्शा गुंडला एक नई स्टोरी लेकर तो सुर्या नाम की एक लड़की थी जो बहुत छोटी सिर्फ आठ नाव साल के थी सुर्या का एक छोटा सा भाई भी था दोनों को आईस्क्रिम बहुत पसंदी और वैनिला बटर स्कोज पिस्ता केसर पिस्ता सारी आईस्क्रिम दोनों ने टेस्ट करके उसका एहसास भी लिया हुआ था भाई भले छोटा सा हो लेकिन बहन का खयाल तो रखता ही है वैसे ही सुर्या का भाई बहुत छोटा था लेकिन अपनी बहन की हर पसंद का खयाल जरूर रखता था जैसे आप लोग भी अपनी बहनों के खयाल रखते हो तो एक बार क्या हुआ, सुर्या का भाई, आइस्क्रिम पार्लर में चला गया, और मांगा उसने क्या मालूम है, ब्लू कलर का आइस्क्रिम, पार्लर वाली शोविल को लगा, ये छोटा सा, क्यूट सा बच्चा, शोविल ने कहा, बच्चे, तेरे को ब्लू कलर का आइस्क्रिम तो मैं जरूर दूँगी, लेकिन मुझे थोड़ा सा वक्त दे दे, सिर्फ एक घंटा दे, देख, मैं तेरे को ब्लू कलर का आइस्क्रिम सूर्या का भाई बहुत पंक्चिवल था और बेहन की पसंद के लिए conscious भी तो exactly after one hour सूर्या का भाई आइस क्रिम पार्लर में पहुच गया खड़ा रहे गया शोविल समझ गई ये बंदा किसलिए आया है शोविल ने ब्लू कलर का आइस क्रिम छोटी छोटे सितारों से सजाकर उसके हाथ में दे दिया शोविल ने देखा कि वो बच्चा उचलता कुटता और चैरे पर बहुत अच्ची स्माइल और खुशी थी कि मैं आज अपनी बेहन को खुश करके ही रवंगा शाम का वक्त था सारे बच्ची खेल रहे थे मैदान में थोड़ी देर के बाद वो बच्ची की बहन आई सुरिया घर में ममी से बोले ममी मैंने खाना तो खा लिया लेकिन फिर भी भूख लगी सुरिया का भाई वही था वो चुक्के से गया फ्रीज की और और फ्रीज में दूर कही छुपा के रखा हुआ आईसक्रिप लेके आया अपने बहना के सामने उसने ब्लू कलर का आईसक्रिप पेश किया बहना बोली भई ये क्या मैं क्या काला कला आईसक्रिम खाऊंगी उसने नाथ चड़ाया ममी एकदम कॉंशियस हो गई ये तो ममी बोली है ये तो ब्लू कलर का आईसक्रिम है ये इसे काला आईसक्रिम क्यों बोल रही है लेकिन मेरी नेंद भी तो खुल गई बराबर उसी वक्त मैं समझ गई तो सूरिया जो थी बिलकुल कलर ब्लाइड हो गई थी ब्लू कलर का काला कलर जो बोल रही थी